शारुखान के फिल्म जवान की चर्चवा इस समय हर तरफ हो रही है। फिल्म की रिलीज में बस एक दिन का ही समय बाकी रह गया है। हर कोई शारुख की धमाकेदार फिल्म जवान का बेसबरी से इंतजार कर रहा है। इसे बीच हिंदे सिनिमा के दिगज अक्टर धर्मेंद्र ने शारुखान को फिल्म जवान के लिए बधाया दी है। वही दूसरी तरफ धर्मेंद्र के बेटे सनी दिवल के फिल्म गदर टू ने बॉक्स ओफिस पर 500 करोड की कमाई कर इतिहास रच दिया है। इसके बाद अब हर किसी की नजरी शारुखान की जवान पर टिक हुई है। जस तरह से फिल्म जवान के एडवान्स बूकिंग चल रहे हैं। उससे ये अनुमान आसानी से लगाया जा सकता है कि पठान के बाद शारुखान के जवान बॉक्स ओफिस पर नया कीरतिमान रचती हुई नजर आ सकती है। शारुखान के फिल्म जवान ने सारी लाइम लाइट ले रखी है लेकिन बॉलिवुड में एक और चीज ऐसी भी है जिसने चर्चाओं का बाजार गर्म कर दिया है। प्रियंका चोपड़ा की भी शादी हुई है। अब छोटी बहन भी इस खूबसूरत शहर में साथ फेरी लेने के लिए तयार है। इस कपल ने उदैपुर की सतारा होटेल को बुक कर लिया है। जहां एक तरफ शादियों की चर्चा हो रही है तो वहीं दूसरी तरफ ब्रेक अप और डिवोर्स की बाते चल रही है। दरसल बॉलिवट गलियारों में अरचुन कपूर और मलाइका अरोडा की लव स्टोरी खूब मशूर है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से कपल के ब्रेक अप की खबरे भी काफी चर्चा में है। हाला कि कपल ने इन खबरों को फैलाने वाले लोगों को करारा जवाब भी दिया था। दोनों लंच और डिनर पर एक दूसरे के साथ स्पोट हुए थे। दोनों के साथ आने के बाद इस तरह की अफ़वा आटोमेटिक बंध हो गई थी। लेकिन अब मलाइका अरोडा की एक नए पोस्ट ने फिर से लोगों को थोड़ा हैरान और परिशान कर दिया है। आपको ब्ता दें कि मलाइका ने अपनी इंस्टाग्राम स्टी पर एक पोस्ट शेयर किया है। हाला कि स्टोरी इंग्लिश में है लेकिन मैं आपको इसका मतलब समझा देती हूँ दरसल मलाईका अरोडा ने लिखा है एक महिला इस बात का प्रतिबिम्ब बन जाती है कि आप उसके साथ कैसा वेवहार करते हैं यदि आपको उसका वेवहार पसंद नहीं है जैसा वो कर रही है तो आप ये देखें कि उसके साथ आपका कैसा विवहार है इसी के साथ ही मलाईका अरोडा और अरजुन कपूर को ले करके फिर से चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है लोगों का मानना है कि अब इन दोनों के बीच वो प्रेम संबंद नहीं रहा हग जल्द ही इन दोनों के ब्रेक अप की खबरे भी सामने आ सकती है फिलाल के लिए इस वीडियो में बस रता ही अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक शाए जो बगल में बैल आइकन होता है उसको क्लिक करना ना भूले ताकि हमारा कोई भी नया वीडियो अगर पोस्ट होता है तो आप तक नोटिफिकिशन आसानी से पहुंच जाए